हेलो फ्रेंड्स, देखिए जब भी हम किसी कंपनी में इन्वेस्ट करते हैं तो उसमें हमको सबसे पहले सबसे ज़्यादा हमें रिटर्न की ज़रूरत होती है, तभी हम इन्वेस्ट करते हैं। और कंपनी अच्छी हो, फंडामेंटल्स कंपनी के अच्छे हों, अच्छे प्रॉफिट कर रही हो, अच्छी सेल्स ग्रोथ कर रही हो और डेप्ट फ्री हो, तो ये कंपनी बेहतर होती है इन्वेस्ट करने के लिए। तो ये जिस कंपनी के हम बारे में बात करने वाले हैं आज, उस कंपनी के पहले तो हम देख लेते हैं, देखिए रिटर्न। तो अगर हम पाँच दिन के रिटर्न देखें तो पंद्रह परसेंट के हैं, एक महीने में नेगेटिव है थोड़ा सा, सिर्फ zero point eight seven percent. छः महीने में देखें तो सैंतालीस परसेंट से रिटर्न दिया है। ईयर टिल देखें तो चार्ट अवेलेबल है नहीं, लेकिन अगर इसको हम देखिए पाँच साल का देखें तो बहुत शानदार दो हज़ार सात सौ इकतीस परसेंट के, मतलब सत्ताईस गुना पैसा इसने कर दिया है। और अगर हम देखें मैक्सिमम तो आप देखेंगे उनतीस हज़ार नौ सौ उन्यासी, मतलब लगभग लगभग तीन सौ गुना पैसा इसने कर दिया है, और सिर्फ 2015 से अब तक, तो कुल मिला के सात साल हुए हैं। और इन सात सालों में कंपनी ने 300 गुना का रिटर्न दिया है अभी तक, और आगे भी इन फ्यूचर बहुत अच्छे रिटर्न ये कंपनी देने वाली है। तो कौन सी कंपनी है ये, क्या कामकाज करती है, देखेंगे उसको। लेकिन उससे पहले यदि चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि ऐसे ही वीडियो हमारे चैनल पर आपको मिलती रहेंगी हमेशा। साथ ही साथ कोई शेयर आप हमसे डिस्कस करना चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता सकते हैं, कोशिश करेंगे कि उसके ऊपर एक फुल एनालिसिस वीडियो बना दी जाए। तो चलिए शुरू कर लेते हैं। बहुत ही छोटी सी कंपनी है, तीन सौ इकसठ करोड़ का मार्केट कैप है, ग्यारह सौ पैंतीस का इसका करंट प्राइस चल रहा है अभी, और तेरह सौ अड़तीस इसका हाई गया था, लो था तीन सौ सत्तावन इस साल का, दो सौ दो बुक वैल्यू है। पी देखें तो सत्ताईस का, आर ओ ई और आर ओ सी देखें तो ज़बरदस्त है, शानदार है, पच्चीस परसेंट से ऊपर, और फेस वैल्यू है दस की, तो हो सकता है स्प्लिट भी हमें देखने को मिल जाए इसमें। अगर कंपनी का चार्ट देखें तो हमेशा ऊपर की तरफ ही रहा है, थोड़ा बहुत करेक्शन आता है और फिर से ऊपर को चला जाता है। बात करें इसके कॉन्ज और प्रोज की, तो कॉन्ज में कुछ भी नहीं है, सिर्फ ये है कि प्रॉफिट कर रही है कंपनी लेकिन डिविडेंड नहीं देती है। लेकिन अगर हम प्रोज देखें तो ऑलमोस्ट डेप्ट फ्री है कंपनी, गुड क्वार्टर कंपनी दे सकती है, और साढ़े चौंतीस परसेंट से ऊपर का इसका सी ए जी आर है पिछले पाँच सालों का प्रॉफिट ग्रोथ में। देखिए सेल्स की बात करें तो जहां कहीं उनतालीस करोड़ की सेल्स 2011 में हुआ करती थी कंपनी की, फिर 12 में चौदह की, सॉरी चौवालीस की, फिर अड़तीस की हुई, फिर पैंतालीस की, और ये बढ़ते बढ़ते अभी पहुंच चुकी है हमारा एक सौ ग्यारह करोड़ की। बहुत शानदार सेल्स ग्रोथ हमें देखने को मिल रही है कंपनी में। साथ ही साथ अगर हम प्रॉफिट ग्रोथ देखें तो जहाँ कहीं दो करोड़ के प्रॉफिट हुआ करते थे वहाँ तेरह करोड़ के हो गए हैं, बहुत अच्छे। और यहाँ आप देखिए कि कंपनी का जो कंपाउंडिंग सेल्स ग्रोथ है, अगर पिछले पाँच सालों की बात करें तो उन्नीस परसेंट से बढ़ा है, पिछले पाँच सालों में पैंतीस परसेंट से हमारा प्रॉफिट ग्रोथ, और सी ए जी आर एक सौ पाँच परसेंट से, और इक्विटी पर रिटर्न देखें तो बीस परसेंट से मिला है। और बात करें इस साल की तो सैंतालीस परसेंट से सेल्स ग्रोथ बढ़ी है, चौंतीस परसेंट से इसकी प्रॉफिट ग्रोथ और एक सौ चौरानवे परसेंट से सी ए जी आर और पच्चीस परसेंट से इसका आर ओ ई बढ़ा है। हमेशा ये आपको बढ़त की ओर ही दिख रहा है।
कंपनी के पास रिजर्व भी हैं इकसठ करोड़ के, लेकिन कर्जा चार करोड़ का है सिर्फ। देखिए पहले रिजर्व चार करोड़ के होते थे, इकसठ करोड़ हो गए, और कर्जा बारह तेरह करोड़ का हुआ करता था और ये रह गया है अब सिर्फ चार करोड़ का। तो कंपनी जो है ऑलमोस्ट डेप्ट फ्री है। और अगर हम शेयर होल्डिंग पैटर्न देखें तो लगभग लगभग फिफ्टी परसेंट प्रमोटर्स और डीआईआई के पास है और लगभग फिफ्टी परसेंट ही पब्लिक के पास है। लेकिन अब की बार जब हमारा शेयर होल्डिंग पैटर्न आएगा तो आप इसमें देखेंगे कि कंपनी के जो प्रमोटर्स हैं उनके पास शेयर का जो रेशियो है वो बढ़ा है, इन्होंने अपनी होल्डिंग को बढ़ाया है। आप यहाँ देख सकते हैं सीन देवांग गौड़ ये हैं प्रमोटर्स हैं और इन्होंने अभी शेयर लिए हैं, बाईस सौ शेयर खरीदे। बाईस सौ शेयर पहले बेचे भी गए थे, ये बारह में बेचे गए थे और उनतीस में लिए गए हैं। लेकिन इससे पहले अगर हम देखेंगे तो हमेशा सिर्फ लिए ही गए हैं। देखिए एक्विजिशन हुआ है, हमेशा एक्विजिशन इसमें होता हुआ आ रहा है, क्योंकि कंपनी अच्छी है तो धीरे धीरे प्रमोटर्स भी अपनी इसमें होल्डिंग बढ़ा रहे हैं। कंपनी का नाम देख सकते हैं Galaxy bearing. तो ये जो कंपनी है देखिए बेरिंग बनाती है और जो हमारे टेपर रोलर बेरिंग होते हैं वो, और साथ ही साथ सिलेंड्रिकल रोलर बेरिंग भी बनाती है। सबसे जो इसमें मेन पॉइंट आता है वो ये है कि डोमेस्टिक से सिर्फ इसका पैंतीस परसेंट कारोबार होता है और एक्सपोर्ट से होता है पैंसठ परसेंट। ज़्यादातर चीज़ें ये एक्सपोर्ट करती है और अब जो है इंडिया में भी इसका डिमांड बढ़ने लगी है, क्योंकि अब मैन्युफैक्चरिंग में इंडिया में भी ध्यान दिया जा रहा है। तो बहुत ही शानदार इन फ्यूचर कंपनी कर सकती है। दोस्तों बाय सेल की कोई सलाह नहीं है, आप बाय करना चाहते हैं तो अपने रिस्क पे, लेकिन बाय करने से पहले अपने फाइनेंशियल एडवाइज़र से सलाह ज़रूर ले लें या फिर अपनी एनालिसिस ज़रूर कर लें। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।